Hello everyone, आज हम बात करते हैं philosophical and sociological theories of gender सबसे पहले अगर हम बात करें तो लिंक के दर्शन शाष्त्री और समाज शाष्त्री सिधान्त के बारे में समाज एक सरंचना के अधारना को समझने से पुरो में सरंचना के अर्थ को समझना होगा क्योंकि सरंचना एक जटिल समगर है जिसमें वीभी निकाई हैं दूसरे से अर्थ कुण धंग से जुड़ी होती है इनी काईयों में अगर प्रस पर हम एकता और निर्भरता होती है जिसमें कि जैसे विशेश क्रम में अगर जुड़कर एक जटिल समगरी बनती है उसे सरंचना कहा जाता है जैसे चूना, बज़री, मजदूर से मिलकर ही मकान रूपी जो भोतिक सरंचना उसका निर्मान कर पाते हैं जो समाज शर्ष्त्री तो था मानव शर्ष्त्री ने परिभाशाई भी दी हैं जिनमें से अकोडिंग टू टॉलकर पार्संस के अनुसार भी समाजिक सरंचना, प्रसपर समबंदीत संस्थाओं, एजन्सियों और समाजिक प्रतिमानों तथा समू के साथ प्रतेक सदस्य द्वारा ग्रैन किये पदों तथकारियों की विशिष्ट करमबदता को कहते हैं कि समाजिक सरंचना समाज की लगू और रिहे तिकाईयों जैसे पद, भूमिका, समू, संस्थाओं, प्रतिमानों जटिल करमबद भी है समाजिक सरंचना के चार तत्तों मुख्य रूप से माने जाते हैं विबिन परकार के उप्समू परिवार जैसे हो गए, माता, पिता, पुत्तर, शिक्षक हो गए और सकरात्मक और नकरात्मक मान्देंड हो गए या फिर जन जातियां और रिति रिवाज लगा लिजिए जैसे लिंक की समाजिक सरंचना के मुख्य सिधानत है जैंडर डेवलेप्मेंट की अगर हम बात करें तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो जैंडर डेवलेप्मेंट योन विकास के सिधानतों की अगर हम बात करें तो तो योन विकास से जुड़े कुछ सिधानतों का प्रतिपादन किया गया है इन सिधान्तों के माद्यम से हमें इस बात का ज्यान होता है कि आयू बढ़ने के साथ-साथ योन संबंदि या योन संबंदी भेद बाव किसी भी प्रकार का होता है इन सिधान्तों की जो संग्षित रचना है हम इन में करते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं जेंडर स्कीम थियोरी की जिसमें की जैसे की बोलते हैं योन तत्र सिधान्त इस सिधान्त के अनुसार बालक की जो योन पहचाने तता उसके परनासू बच्छे में उत्पन होने वाले लिंग श्रीनी संगती की जैसे सेक्स केटागरी जो होती है योन तत्र मेत्पून भूमेकानी बाते हैं इस सिधान्त के अनुसार बालक चाहे किसी विजातिया धर्म से संबंद रखता हो उस बालक की श्रीर में विभी नंगों की बनावाट या रंग की आँखों के रंग जानने से पहले यह जाना आवश्यक है कि बालक किस योन से इ रिरिक मानसिक क्रियात्मक नैतिक तथा अन्य परकार के विकास के साथ संगयन आत्मक विकास भी होने लगता है शुरू शुरू में बालक को अपने बारे में किसी परकार का कोई ग्यान नहीं होता दीरे दीरे वह स्वयम और दूसरों में अंतर करना सीख जाता है सधार्म पीरम बात करते हैं, theory related to social learning जैसे कि समाजी कदिगम से संबंदित सिधान जो है इस सिधान के अधार या मानेता है कि यदि बालकों के link संबंदी रोडियों तता link भूमिकाओं के अनुसार वेवार करने पर पुरुसकारिय पुनलबर परदान किया जाता है इस परकार के behavior pattern को बहुत जादा मतलब अरजित कर लेते हैं तता अपने gender से एक व्यवार करना सीख जाते हैं ऐसे बालक अपने ही link वाले माता पीता की आतों जैसे व्यवार उचियों आपने जैसे घर में भी देखा होगा वे अपने माता पीता जैसे ही बनने की कोशिश करते हैं जैसे एक छोटा बच्चा होता है वो अपने पिता की तरह ही कपड़े पहनना चश्मा लगाना उसके पचाठी वैसी क्रियाई करनी शुरू कर देता और लड़कियां भी अपनी माता की तरह ही खाना बनाना साड़ी पहना आधी करियाई करने लगती है जैसे यून भूमिका का जो सिध्धानत अगर आता है तो उसके अनुसार लड़कियों लड़कियां परिवार से यकुति ववार और दृष्टिकों सीखते हैं तता संपून संस्कृत जब बड़े हो जाते हैं तब सिखते हैं इस परकार नान श्रीरिक योन अंतर समाजिकन का परिनाम होते हैं सोशल रोल थियोरी का यह मालना है कि जेंडर डिफरेंस के पीछे समाजिक सरंचना का शक्ति अबल होता है क्योंकि सोशल रोल थियोरी के अनुसार ही बोन सेक्स के बीज मतलब की जैसे डिविजन ओफ लेबर हो गया परिनाम से रूप होता है डिविजन ओफ लेबर में जेंडर रोल्स उत्पन होते हैं जिसके अनुसार एक जो समाजिक व्यवार है वो उत्पन होता है जिसमें अकार और श्रीर की शक्ति पुर्शों की उन समा की बेदित करना समाजिक व्यवार की प्राथमी कुदपत्ती है उन पर मनोवेग्यानिक और समाजिक प्रियाओं का परभाः पड़ता है जिसमें विकासमातक्म और समाजिकन प्रिक्रियाएं और समाजिक अंतर प्रिक्रियाओं में शामिल प्रिक्रियाएं शामिल होती है जिसके अपेक्षा पुष्टी करनी वारियो हो जाता है नेक्स नम बात करते हैं जेंडर आइडेंटिटी फैंबली मीडिया जेंडर रोल एंड स्टिरियो टाइप लिंक पैचान परिवार, मीडिया, लिंक, भूमिका और रूडी युक्तियां जब बच्चा अपने बारे में नरिया मादा होने का जो वास्तिरी ज्यान है वो जित कर लेता है तो यह लिंक पैचान के और संकेद करता है जैसे हमें यहां भी बात की थी कि दो वर्ष तक का बच्चा लिंक पैचान सापित कर लेता है वो लड़का यो लड़की के रूप में पैचान करने लग जाता है जेंडर जो है एक जटिल परकार का पद होता है जिसके अंदर गर तुरूरी युक्तियों तो था लिंग भूमिकाओं दोनों को सम्मलित किया जा सकता है बालक में लगबग दो वर्ष की आयो तक लिंग पैचान के बारे में धारमत सपष्ट हो जाती है सबसे पहले अगर हम बात करें तो निमिन भेदबा उत्तरदाई कुटपन करने के लिए उत्तरदाई होते हैं सबसे पहले होते हैं डिपेंड सोन मेल्स पुर्षयों पर निर्भरता विशेशकर भारत में महिलाओं को विबिन भूमिकाई निभानी पड़ती है जैसे बहन, मा, आदी यही महिलाओं की नियती भी है फेट भी यही है लेख उफ एजिकेशन शिक्षा का जो अभाव है उसमें भी उन भूमिकाउं को परभावित करता है शिक्षा को समाजिक परिवर्तनों का मुख्य साधन माना जाते है शिक्षा के पर नाम सुरूप ही समाजिक गतिशीलता आती है नए-ने अवसर पैदा होते हैं कस्टम्स रिती रिवाज अगर हम रिती रिवाज की बात करें तो पहले लोग अपने परिवार और बाल बच्चों के एक समुदाय के रूप में रहते थे अर्था समाजिक गतिशीलता का अभाव था जीवन निर्वाँ के लिए स्थानिया लोगों के साथ अंतक्रिया करना आवश्यकता थी परंतु परिवार को अधार बना कर जो मनुरंजन है तेवार है कारेकरम किये जाते थे योजना बनाई जाती थी नेक्स्ट है लेकोफ एक्सपोश्योर बारी संसार से संपर्क का अभाव महिलाओं को घर से बाहर निकलने के अवसर का अभाव सामना करना पड़ता था ये बारी संसार के संपर्क में नहीं रहती थी वो पडिवार के बीतर रहकर ही अपनी भूमे का इने बाती थी नेक्स रम बात करते हैं मीनिंग ओफ स्टिरियो टाइप्स व्यक्तियों के अनुभोंगों की अगर व्याख्या करते हुए वस्तू और घटनाओं के बारे में जो निर्ने सूचनाओं की सीमित मात्रा के अधार पर लिया जाता है जैसे कोई व्यक्ति किसी वस्तू या घटना के बारे में अपने अनुभोंगों के अधार पर सभी कुछ जानता होगा लेकिन सूचनाओं की इस कमी के बारे में कोई व्यक्ति चिंतित होगा तो जिन वस्तू या घटनाओं का परदर्शन किया जा रहा है उनमें एक जैसे परदार्त और घटनाओं की परिचित विशेशताओं के बारे में सोचना होगा जिनका पहले उससे सामना हो चुके होगा वही वस्तू और घटनाओं के अतिविस वर्गों के प्रतक्षी करन के लिए किया जाता है सेकर्ड एंड बैंक्मेन के अनुसार रूडियां ऐसी च्छाप या धारनाई हैं जिनके अधार पर हम व्यक्तियों को निश्चित वर्गों में भी बाट सकते हैं लीपमेन ने भी व्यक्तियों को अगर प्रियोग इस पर अभी प्राय के अंतक्रत किया था कि वे विचार तत्वरीतियां जो मस्तिख्ष में जाकरित होने के पश्यात एक चित्र या प्रतिमा अंगित कर देती हैं जेंडर रोल और स्टिडियो टाइप्स के अगर हम बात करें तो लिंक भूमी का रूडी व्यक्तियों के अनेक तत्व होते हैं बच्चों इन सभी तत्वों को एक साथ नहीं सीख पाते यदि भी बच्चों में व्यक्तिकत बेगवा पाए जाते हैं तथा पी उनमें फिर भी प्रतिमान लगबग एक समान रहता है या प्रतिमान बच्चों के संग्यानात्मक विकास पर भी और समाजिक दबाओं पर भी निर्बल करता है क्योंकि परतेक समाज जो है पुर्षो जबकि लड़कों को मजबूत परिवाता सरंग्शन चुस्त तथा आकरमक भी होना चाहिए लिंग भूमिका जैसे रूड़ी युक्तियों का लड़के तथा लड़कियों पर बहुत अधी गहरा परवाब बढ़ता है जिनका वर्नन अगर हम कहें वेल इन माई अपीनियन अगर मैं कहूं तो बहुत से स्मार जैसे महिलाओं या लड़कियों के तुलना में पुर्षो और लड़कों को ज़्यादा महत्व देते हैं हमारे देश में जो लड़कियों की छोटी आयूमी शादी हो जाने पर वो जल्दिमा बन जाती है लड़कियों के स्वास्थे का अगर लड़कों की तुलना पर कम देहान दिया जाता है लड़कियों के लिए पढ़ाई करना अनिवारिया नहीं माना जाता है क्योंकि लड़कों को शिक्षा की प्रात्मिक्ता दी जाती है अगर पुर्शों आयम लड़कों के साथ भी कहीं तरह का भेदबाव किया जाता है महिलाओं की भूमिकाओं में बहुत बदलाव आया जो कि पाश्यात्य शिक्षार नगरी कन और अध्योगी कन के परभाव में परिनाम सुरुख बहुत जादा है हर शेत्र में महिलाओं की बढ़ाने के लिए प्रतन किये गए हैं कहीं कानूनी प्रावधान भी किये गए हैं जैसे पंचायती राज महिलाओं के कल्यान के नहीं लिए निर्मित संस्थान इत्यादी नेक्स रम बात करते हैं माध्यम से आप क्या समझते हैं अगर मीडिया की मिका को हम कुछ सोचते हैं जैसे कि मनुष्य की सुपता जो है संचार का एक शाब्दिक अर्थ अगर हम माने तो समाने रूप से संचार शब्द को किसी बात को फैलाने या आगे बढ़ाने के लिए अर्थ में ग्रहन किया जाता है संचार माध्यमों की साहता बात करते हैं यह शब्द का अर्थ संप्रेशन के रूप में ग्रहन किया जाते हैं व्यक्ति के भाव अत्वा विचार को दूस मुद्रित जनसंचार माद्यम की मुद्री शब्त का अर्थ की उद्ध की शपा हुआ या अंकीत करना वैसे तो जो मानव जाती है इतिहास के अरम में बीति चित्रों की प्राप्ती से पश्ट हो जाता है कि भाशा के लिखित रूप की खोज से पहले ही मनुश्य ने चित्रों के मादियों से संदेशों के अदान-परदान का प्रयास किया था जैसे कि अगर हम बात करें तो मुद्रित जन संचार जो मादियों में उम्मों में दूसरा स्थान में पत्रिकाएं हैं जो पराए सभी भाशाओं में छपती हैं लेकिन ये पराए दैनिक ना होकर सबताहिक पाक्षिक हैं यह पत्रिकाएं जो है समाने तो सभी विश्यों पर होती हैं समग रुप से परकाश डालने वाली होती है करें मुद्रित जन संचार के माध्यमों में मुख्यर उसे समाचार पत्र पत्री काएं अधिको मैतव दिया जाता है जन साधारन में जो पहुच में होते हैं वो इसकी विशेश उत योगिता होती है राज्यसरकारे केंदर सरकार वयवासिक ये गैर वयवसरी माध्यमों से ही ये परकाशित करती हैं नेक्स्ट हम बात करते हैं इलेक्ट्रोनिक जनसंचार माध्यम जन्दसंचार के वे माध्यम जिन में प्रहे किसी विशिष्ट इलेक्ट्रोनिक उपकरणों का प्रियोग होते हैं उन्हें इलेक्ट्रोनिक जन्दसंचार माध्यम कह जाते हैं वैसे तो टेलीफोन, टेलिग्राफ, मुबाइल, फोन, पेंजर अधी भी ऐसे इलेक्ट्रोनिक उपकर्ण है जिने जन संचार के माध्यम से रूपें भी प्रियूप किया जाता है जैसे अकाशवानी रेडियो हो गया, दूर दर्शन हो गया, माध्यम हो गया बारत में जो 15 अगस 1982 को जो भारत में रंगीन टीवी का प्रियोग किया जाने लगा इसी दिन से राश्ट्रिय कार्यक्रमों का परसार भी किया जाने लगा दूर दर्शन हो टीवी न केवल एक मैतपून जन संचार माध्यम बन चुका है बलकि यह एक अवश्चक अंग भी बन गया है 1990 के दर्शक में टेलिवीजन पर कार्यक्रमों के परसार भी के लिए नीजी चैनलों की भी अनुमती दी गई जिसमें आज तक स्टार न्यूस जीडी न्यूस 24 घंटे के वल समाचारों का ही परसारन करते थे नेक्स्ट अगर जो हम बात करें अनने दर्शे श्रवय माध्यम दूर दर्शन या टीवी के अत्रिक फिलम या चलचितर रेडियो कैसे जैसे डीवीडी अधी उपकर्ण भी आ जाते हैं सीडी प्लेयर वी सी आर अधी की अवक्षता पड़ती है सीनिमा घरों में भी अगर हम बात करें चलचितरों के माध्यमों से भी इसकी जो है सूचना देने भर काही कार्या करते हैं नेक्स्ट रम बात करते हैं फोटोग्राफिक जन संचार माध्यम वसते यह भी दृष्षे शरफवे जन संचार माध्यम के अंतगरत आते हैं क्योंकि इनमें भी धवनी सुनाई देने के साथ रिष्षे भी दिखाई दिये जाते हैं सिने में घरों प्रजेक्टरों अधी की साहता से वृत्चित्रों न्यूजरीलों अधी के द्वारा सरकारी गैसर कारी संस्थाओं की नितियां सिधान्त कारेकलापादी को दरशाय जाता है लास्ट वन इस इंटरनेट इंटरनेट जो है यह नवींतम जन संचार माध्यम है प्रंतु इसका उप्योग के विल शिक्षित लोग ही कर सकते हैं वस्तुत है वह है अगर हम बात करें जन संचार माध्यमों के तिलनाओं में बहुत अधिक त्रिवगरती से जो चलने वाला प अपनी वेबसाइट खोल रखी है जो कि समचारों को इंटरनेट के माध्यम से प्राप्त किया जा सकता है इंटरनेट सुचनाई जो है व्यापक और विस्त्री जाल है अगर हम बात करें कंप्योटर की साहता से बहुत अधिक लाव वाली है क्योंकि इसके माध्यम से खेल अ प्राप्त होते हैं